नमस्कार, lakshansh coaching classes के इस यूट्यूब सेक्शन पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और सबसे पहला अपडेट लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं इस YouTube channel Lakshansh coaching classes पर। बीएड की counciling पुनः प्रारंभ हो रही है, SCERT ने जारी किया है शेड्यूल। पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे और किस प्रकार से होगी भर्ती, क्या पुरानी पद्धति से होगी या नया कुछ और आया हुआ है, पूरी जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है जहां से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और बने हुए ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें दिखाए जाने वाले पूरे डेटा, पीडीएफ और सभी चीज़ें उन सभी ग्रुप्स में शेयर की जाएंगी जिसे आप डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही अगर आप चाहते हैं इसी तरह अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिले तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दूसरों तक शेयर ना भूलें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं आज के इस वीडियो को बिना किसी देरी के कि SCERT ने जो शेड्यूल जारी किया है उस पर क्या-क्या यहाँ पर प्रावधान जारी किए गए हैं। तो देखिएगा, आज का ये डेट है 28/12/2022 को जारी कर दिया गया है। यहाँ पर द्वितीय चरण में स्थगित हो गई थी आवंटन प्रक्रिया और इसके बाद शेष रिक्त सीटों में प्रवेश के लिए प्रतीक्षा सूची की संशोधित सूचना यहाँ पर जानकारी आज 28/12/2022 को दिया जा रहा है SCERT की ओर से। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आगे इसमें और भी क्या दिया हुआ है। और सबसे पहला अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल रहा है, यूट्यूब पर पूरे आप खंगाल लीजिए, आपको सबसे पहले जानकारी यहाँ पर मिलेगी। तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि आरक्षण के मुद्दे के कारण जो बीएड का पाठ्यक्रम का 22-23 वाला का जो द्वितीय चरण का था उसको स्थगित कर दिया गया था 19/9/2022 के पारित निर्णय के अनुसार। तो यहाँ पर अभी अब आगे की प्रक्रिया कुछ इस प्रकार है, प्रतीक्षा सूची से प्रवेश इस प्रकार होगी। तो द्वितीय चरण में जो मेरिट लिस्ट जारी नहीं हो पाई थी वो कल दिनांक 29 तारीख को जारी हो जाएगी। वहीं द्वितीय चरण की दूसरी सूची में जो आवंटित छात्र होंगे जिनको कॉलेज अलॉट होगा वो 29, 30, 31, 1 और 2 तारीख को आप एडमिशन कॉलेज में जाकर ले पाएंगे। वहीं रिक्त सीटों की जानकारी फिर 3 तारीख को कॉलेज डाल देगा। तो यहाँ पर कितने सीट बचे वो यहाँ पर 3 तारीख को पता चल जाएगा। फिर जैसे ही ये होगा तो 3 तारीख को लास्ट चरण के लिए पंजीयन और ऑनलाइन फॉर्म भरने का तिथि है 3 तारीख से 4 तारीख के बीच। अर्थात जिनका एडमिशन नहीं हुआ वो पुनः अपना रजिस्ट्रेशन कराएंगे 3 से और 4 के बीच में, और ऑनलाइन का ऑप्शनल फॉर्म जैसे counciling के लिए भरते हैं उसी प्रकार ये लास्ट चरण होगी। ध्यान रखिएगा तीसरा चरण यहाँ पर लास्ट चरण है। तीसरा इसीलिए नहीं लिखा है क्योंकि ये लास्ट होगा, ठीक है, अंतिम चरण है। तो इसमें आपका रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन फॉर्म आपको भरना होगा 3 से 4 तारीख के बीच में। उसके बाद यहाँ पर प्रतीक्षा सूची यहाँ पर जा, जारी कर दी जाएगी 5 तारीख को SCERT की तरफ से।
जैसे प्रतीक्षा सूची जारी की जाएगी तो उसी दिन से लेकर छह तारीख के बीच दो दिन में महाविद्यालय में आवेदन आपको प्रस्तुत करना होगा। कौन सा आवेदन मैं भी वीडियो के अंत में बताऊंगा, ध्यान रखिएगा, वीडियो में बने रहिएगा, पूरी डिटेल समझिएगा। तो महाविद्यालय द्वारा फिर मेरिट सूची जारी होगी नौ तारीख को, तो दो दिन का टाइम दिया है, सात और आठ को, फिर नौ तारीख को मेरिट सूची बना के जारी करेंगे। जैसे ही जारी कर देंगे उसके बाद प्रवेश प्रक्रिया होगी नौ और दस तारीख को। आप सभी को कॉलेज में जा जाके पता करते रहना होगा। फिर नौ और दस को एडमिशन होगा। फिर उसके बाद महाविद्यालय द्वारा प्रवेश को ऑनलाइन अपडेट करेंगे ग्यारह तारीख को। फिलहाल आप लोगों विद्यार्थियों के लिए दस तारीख को ये आवंटन प्रक्रिया यानी कि counciling समाप्त हो जाएगी और ग्यारह तारीख को हमारे कॉलेज के लिए हो, हो जाएगी। अन्य निर्देश बाकी आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। जो समझाने लायक चीज़ें थी वो मैंने समझा दिया है। प्रतीक्षा सूची में जब आप कॉलेज के लिए लेटर बनाएंगे, यहाँ पर प्रपत्र ये यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए आपके जिस कॉलेज में आप भर रहे हैं वो कॉलेज का नाम, आपको अपने आईडी डालनी होगी। आईडी कहाँ मिलेगा वो आपको जब आप counciling का फॉर्म भरेंगे उसमें मिलेगा। आपका मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर प्रतीक्षा सूची में अभ्यर्थी का क्रम, कौन से नंबर का आप फॉर्म भर रहे हैं कॉलेज बताएगा। चौथा नंबर में बीएड ऑलरेडी लिखा हुआ है। हिंदी में अपना नाम यहाँ पर लिखना है और उसके बाद माता का नाम, पिता का नाम, date of birth, month, year, निवासी बताना है, छत्तीसगढ़ है या अन्य राज्य के हैं, वर्ग आपको बताना है, निवास का अपना पता डालना है। शैक्षणिक योग्यता में यहाँ पर अर्हकारी परीक्षा का रोल नंबर का मतलब ये है आप डाल सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि ग्रेजुएशन वाले हैं हम लोग तो ग्रेजुएशन का बता दीजिए, लास्ट का परीक्षा का रोल नंबर, महाविद्यालय कौन से महाविद्यालय से किए, यूनिवर्सिटी कहाँ से किए हैं, ठीक है, टोटल कितना पाए हुए हैं, टोटल कितने का होता है, परसेंट क्या है, परीक्षा का नाम क्या है, स्नातक, ठीक है। इसके बाद प्री बीएड का प्राप्तांक और संयुक्त मेरिट क्रम, तो प्राप्तांक यहाँ पर आप डालेंगे कितना मार्क्स पाए हुए, और यहाँ पर आपका मेरिट का क्रम होगा जहाँ पर कंबाइंड मेरिट लिखा होगा आपके वैसे जब आपने रिजल्ट निकाला होगा व्यापम का। उसके बाद आपका हस्ताक्षर, नाम और मोबाइल नंबर देकर आपको सबमिट करना है। दो प्रति में इसको करना है आवेदन, एक में आपको रिसिप्ट लेनी है और दूसरी बात ये रखिए सभी अंकसूची, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र के आवश्यक रूप से संलग्न करना है प्रति को, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये था इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए और सबसे पहले अपडेट आप सभी को इसी तरह मिलता रहता है इस चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लें, ग्रुप को शेयर कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी डाउट होने पर आप इस वाले नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत।